हेलो दोस्तों, आज हम आपको इंडिया के कुछ ऐसे हॉन्टेड प्लेस के बारे में बताने वाले हैं, जहां लोगों को जाने से अक्सर परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो हॉन्टेड प्लेस की लिस्ट में पहला आता है भानगढ़ किला, राजस्थान।
यह किला अपनी भूतिया कहानियों के लिए प्रसिद्ध है। कहा जाता है कि यहाँ एक तांत्रिक की आत्मा भटकती है, जिसने महल की राजकुमारी को श्राप दिया था। दूसरे नंबर पे आता है कुलधरा गांव, राजस्थान। यह गांव अचानक रातों रात खाली हो गया था और तब से यह माना जाता है कि यहां भूतों का वास है। तीसरा नंबर है शनिवारवाड़ा किला, पुणे।
इस किले में पूर्णिमा की रात को एक बच्चे के रोने की आवाज सुनाई देती है। कहा जाता है कि यह आवाज एक राजकुमार की है जिसकी हत्या कर दी गई थी। नंबर फोर है रामोजी फिल्म सिटी, हैदराबाद। सच कई अजीबोगरीब घटनाएं होती हैं, जैसे कि लाइट्स का अचानक बंद हो जाना और अजीब आवाजें सुनाई देना। लोग मानते हैं कि यहाँ युद्ध में मारे गए सिपाहियों की आत्माएं हैं। जमाली कमाली मस्जिद और मकबरा, दिल्ली। यह स्थान अपनी रहस्यमय घटनाओं और भूतिया गतिविधियों के लिए प्रसिद्ध है। लोग कहते हैं कि यहाँ जिन्नात का बसेरा है। डुमास बीच, गुजरात। यह समुद्र तट अपनी भूतिया घटनाओं के लिए मशहूर है। यहाँ अक्सर लोगों ने अजीब आवाजें सुनी हैं और रात में यहाँ जाना मना है। सवॉय होटल, मसूरी। इस होटल में कई लोगों ने अजीबोगरीब घटनाएं और भूतिया अनुभव किए हैं। यहाँ एक महिला की आत्मा भटकती है जिसकी हत्या हो गई थी। House number W three, greater Kailash, Delhi. यह घर अपने भूतिया अनुभवों के लिए जाना जाता है। लोगों ने यहाँ अजीब आवाजें सुनी हैं और कई बार आत्माओं को देखने का दावा किया है। जीपी ब्लॉक, मेरठ। यह भवन भूतिया गतिविधियों के लिए कुख्यात है। लोग कहते हैं कि यहाँ आत्माएं देखी गई हैं और अजीब घटनाएं हुई हैं। मुकेश मिल्स, मुंबई। यह स्थान फिल्मों की शूटिंग के लिए मशहूर है, लेकिन यहाँ कई अजीब घटनाएं भी घटी हैं। लोगों ने यहाँ आत्माओं को देखने और अजीब आवाजें सुनने का दावा किया है। ये स्थान भारत के कुछ सबसे रहस्यमय और भूतिया स्थान माने जाते हैं और इनकी कहानियां सुनने में जितनी डरावनी लगती हैं, उतनी ही रोमांचक भी होती हैं।